इंटरनेट पर रोक से नहीं मिल पाई metro बंद होने की सूचना किसानों को चलकर आना पड़ा। हजारों यात्रियों को पाँच किलोमीटर तक पैदल चलकर आना पड़ा। किसानों ने एक और जहां एक फरवरी को बजट पेश करने के दौरान संसद भवन के सामने प्रदर्शन व घेराव की घोषणा की थी, वहीं दूसरी ओर सरकार को यह डर भी था कि कहीं किसान अपनी बात पर कायम न रहे। किसान नई दिल्ली ना पहुंच सके, इसके लिए पुलिस ने चाक चौबंद व्यवस्था कर रखी थी। delhi metro ने सोमवार सुबह बहादुरगढ़ के तीनों metro station बंद कर रखे थे। इसके बाद टिकरी बॉर्डर स्टेशन को भी बंद कर दिया था। रोहतक, भिवानी, फतेहाबाद और झज्जर जिलों से दिल्ली आने वाले हजारों यात्री उस वक्त हैरान रह गए जब उन्होंने देखा कि बहादुरगढ़ सिटी के सभी metro station बंद हैं। बस स्टैंड के नीचे दर्जनों बसों का जमावड़ा लगा हुआ था। metro के सभी गेट बंद थे, इसलिए दिल्ली की ओर आने जाने वाली सवारियों भी बहादुरगढ़ नहीं पहुंच सकी। लोगों को दिल्ली आने के लिए पाँच किलोमीटर पैदल चलना पड़ा। इस अफरा तफरी का मुख्य वजह लोगों को समय पर सूचना न मिल पाना। हरियाणा सरकार ने राज्य के अधिकांश जिलों में इंटरनेट सेवा बंद कर रखी थी। यात्री metro की ट्विटर पर डाली गई सूचना उन तक नहीं पहुंच सकी। टिकरी के व्यस्त बाजारों से गुजरते हुए लोग टिकरी कला के स्टेशन तक तो पहुंचे या पाँच किलोमीटर की दूरी लोगों ने पैदल पूरी की। टिकरी कला स्टेशन पर metro के फेरों के बदलाव किया गया था, इसलिए वहां यात्रियों की भारी भीड़ जमा हो गई थी। नई दिल्ली से परवीन सिंह, राष्ट्रीय न्यूज नेटवर्क के लिए।